हाई गाईस वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल डिप्लोमा वर्ड तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको आगरा इंवर्सिटी के रिजल्ट के रिगारेंग कुछ बात करने वाले हैं तो वीडियो में एंटर्स जरूर बने रहे हैं वीडियो को आगे बारी कर दी हैं मतलब यह बीए हो गया हमारा बीएस सी हो गया भी कॉम हो गया ठीक है लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे चाट चात्रा हैं जो बारब मेसेज कर रहे हैं रिजल्ट कब आएगा कब हमारा ओपन होगा बहुत सारे बच्चों की मन में सवाल है तो देखो मैं फिर भी भी बोई बोलूंगा कि जिस चात्रा मलब जिस इस्टुड्रेंट्स का चाहें वो बीए का हो बले ही वो बीएस सी का हो या वो बीकॉम का हो अगर उसका रिजल् से मार्क्स नहीं बेज़े गए तो देखो आपके प्रेक्टिकल मार्क्स नहीं है चलो मानते हैं अगर आपको प्रेक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है लेकिन आपके इंटर्नल मार्क्स तो होते हैं कि आपके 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 लास की परफॉम्नेंस क्या है उसके मार्क्स होते है सेसनल मार्क्स होते हैं, आपके इंटर्नल बहुत सार Kin आपके जो प्रेच्छर कंट्रोल है ड्रक्टर उंपरका सर्जी उन्होंने बताए कि हमारा जो समिस्टर एक्जाम को जो रिजल्ट वो तैयार है वो भी प्रक्टिकल एक्जाम और इंटरनल मार्क्स की बज़े से रुका पड़ा है मैंको तो यही समझ में नहीं आ रहा कि आपकी यूनिवर्सिटी को आपके कॉलेज वाले क्यों मार्क्स नहीं बेज रहे है फिरट कीजिए आपके कॉलेज की उपर है आपके कॉलेज जल्दी आपके मार्क्स बेज देगा उतनी जल्दी आपका रिजल जारी किया जाएगा त दन्यवाद मिलते हैं के लिए वीडियो में तरतकी जाएं जाएं जाएं